Hello my dear student, स्वागत है आप सभी का हमारे Agri Power JAIPUR के ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस सेशन में हम बात करेंगे हॉर्टिकल्चर के और हॉर्टिकल्चर में फ्लावर एंड एरोमेटिक जो प्लांट हैं उनके क्वेश्चंस की बात करेंगे। जनरली जो डब्ल्यू के जो सिलेबस में हैं आपके छः फ्लावर हैं और दो एरोमेटिक हैं उसमें, वो हम बात करेंगे उसके क्वेश्चन। हालांकि यूजफुल हैं ये सहायक कृषि अधिकारी के लिए, कृषि व्याख्याता के लिए और सभी जितने भी, चाहे वो प्री पीजी हो, सभी एग्जाम्स के लिए जो हैं ये क्लास जो है यूजफुल है। चलिए देखिए, which one is not correct about the gerbera, है ना, इसके लिए जो है कौन सा नॉट करेक्ट, सही नहीं है। चलिए देख लेते हैं कौन सा सही नहीं है। पहले तो आप आंसर देने का प्रयास कीजिए या आप लिख सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं। चलिए भाई, इसमें देखते हैं फैमिली की बात करें तो फैमिली जो है एस्ट्रेसी होती है, ये भी सही है। और स्टेमलेस पेरिनियल हर्ब होता है, ये भी सही है क्योंकि स्टेमलेस होता है, बहुवर्षीय होता है, ठीक है। फेमस जरबेरा जो है, जरबेरा ब्रीडर जो है आर जेड लिंच, ये भी सही है। टाइप ऑफ इन्फ्लोरेंस पैनिकल ना, ये इसमें जो है गलत है। तो यदि आपसे बात करें इनकरेक्ट की तो याद रखना है यही है। अब सवाल ये आता है कि करेक्ट क्या होगा, तो करेक्ट इसका होगा कैपिटुलम, कैपिटुलम। क्लियर है। अब ये जो इन्फ्लोरेंस होता है भाई, इसमें जो है एक और चीज़ याद रखना है भाई, मेल और फीमेल दोनों ही होते हैं, लेकिन प्रोटोगाइनस अवस्था देखने को मिलती है, ये ध्यान रखना है। प्रोटोगाइनस, बोले सर प्रोटोगाइनस क्या है? प्रोटोगाइनस अवस्था का मतलब ये है कि जो फीमेल पार्ट होता है वो पहले अपीयर या पहले मैच्योर जो है हो जाता है। याद रखना है इसका प्रोटोगाइनस और कैपिटुलम जो है इन्फ्लोरेंस टाइप जो है इसका होता है। क्लियर है भाई यहाँ तक? तो ये चार पॉइंट जो है इसके बारे में जो है आपके कंप्लीट होते हैं। क्लियर है भाई यहाँ तक? बाकी फेमस जो है जरबेरा ब्रीडर जो है वो कौन है? आर जेड लिंच हैं। इसके अलावा जो है साउथ अफ्रीका में देखिए इस, इसका जो ओरिजिन, ओरिजिन है वो क्या है? South Africa. साउथ अफ्रीका में इस प्लांट को, इसको जो है देखा गया था 1878 में। इसमें भाई 1878 में, और कहाँ पर? साउथ अफ्रीका में फर्स्ट जो है इसको डिस्कवर्ड किया गया आर जेमसन ने। कौन थे? आर जेमसन। क्लियर है? चलिए, एस्ट्रेसी कंपोजिटी जिसे आप कहते हो, ये हो गया भाई। आगे बढ़ते हैं। Botanical name of Himalayan gerbera, gerbera जो है इसकी बात हो रही है ना। अब देखिए जब जरबेरा की बात करते हैं।
इसमें जो है कई इसकी स्पीसीज होती है ना, कई स्पीसीज होती हैं जिसमें से आपको बताना है कि जो हिमालयन स्पीसीज होती है, हिमालय में जनरली जो ग्रो की जाती है, हिमालयन रीजन में या टेम्परेट रीजन में जो ग्रो की जाती है वो कौन सी होती है? जरबेरा जेमसोनी, हाइब्रिडा, किमजियाना, विरिडी फोलिया। तो देखिए यहाँ पर जो आंसर जाएगा वो जाएगा सी, है ना, किमजियाना। बाकी ये जेम्सटोनी जो है ये सबसे ज़्यादा बेस्ट ग्रोन वैरायटी, सबसे ज़्यादा सूटेबल जो वैरायटी है, सबसे ज़्यादा जो ग्रो की जाती है वो जेम्सोनी होती है। ये आपको ध्यान रखना है कि कौन सी स्पीसीज है जो सबसे ज़्यादा जो है कॉमनली जो है ग्रो की जाती है और कहाँ पर, गार्डन्स में, गार्डन में इस स्पीसीज को जो है ग्रो किया जाता है, ये ध्यान रखें। बाकी आजकल जो कल्टीवर आ रही हैं वो हाइब्रिडा की आ रही हैं, जो क्रॉस हैं जेम्सोनी और ब्रिडी फोलिया का। क्लियर है भाई यहाँ तक? चलिए ये ध्यान रखें। एक और यहाँ पर जो है, एक और मैं आपको दे देता हूँ एक इन्फॉर्मेशन कि जब इस जरबेरा को जो है पॉटेड जो है, पॉटेड जो है मतलब आप जो है गमले में जो है आप जो है रखते हैं इसे, तो इसे क्या कहते हैं, समुराई कहते हैं, ये ध्यान रखना है। तो पॉटेड जरबेरा ना, ये क्या कहलाता है, समुराई, ये भी ध्यान रखना है आपको, क्या कहलाता है, समुराई। क्लियर है भाई यहाँ तक? चलिए देखिए, यदि आप नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, है ना, और लाइक करें वीडियो को यदि आप नए हैं तो। और बाकी के हमारे जो कोर्सेज चल रहे हैं, है ना, सभी कोर्स आप ले सकते हो। डब्ल्यू सहायक कृषि अधिकारी के कोर्सेज चल रहे हैं, इसके अलावा जो है कृषि व्याख्याता एग्रीकल्चरल स्कूल लेक्चर के कोर्स चल रहे हैं, है ना, इसके अलावा BANK_AFO, है ना, ये सभी प्री पीजी सभी के आप हमारे ऑनलाइन कोर्सेज ले सकते हैं। Word gladiolus is derived from, देखिए क्वेश्चन क्या है, वर्ड ग्लेडियोलस, सोचिए क्या आंसर इसका हो सकता है। चलिए विचार कीजिए क्या इसका आंसर हो सकता है। हाँ भाई, लैटिन, अरेबियन, फ्रेंच, इंग्लिश विचार किया तो याद रखना है इसका आंसर जाएगा लैटिन। देखिए एक क्राइसेंथेमम भी आता है, क्राइसेंथेमम जो है वो एक ग्रीक वर्ड है और जो ग्लेडियोलस है एक लैटिन वर्ड होता है, और लैटिन वर्ड जो है कौन सा होता है, ग्लेडियस। कौन सा होता है लाडलो, ग्लेडियस जो है ये लैटिन वर्ड होता है, और ग्लेडियस का मतलब होता है स्वर्ड लाइक।
है ना, यानी कि तलवार से जैसा। इसीलिए जो ग्लेडियोलस होता है इसे जो है इसके जो अन्य नाम की यदि बात करें, ग्लेडियोलस के अन्य नाम की बात करें तो स्वर्ड लिली, स्वर्ड लिली इसे कहते हैं। क्लियर है। इसके अलावा जो है इसका और नाम है कॉर्न फ्लैट। क्या है? कॉर्न फ्लैट, ये भी इसे कहते हैं। क्लियर है भाई यहाँ तक? तो ये आपको ध्यान रखना है। बाकी ओरिजिन की बात करें तो इसका जो है साउथ अफ्रीका, इसका ओरिजिन भी साउथ अफ्रीका होता है। जरबेरा का भी ओरिजिन जो है साउथ अफ्रीका था और इसका भी साउथ अफ्रीका है। क्लियर है भाई यहाँ तक? चलिए ये ध्यान रखें, है ना, हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं। Propagation method used in gerbera, है ना, ये ध्यान रखें। यहाँ पर जो है ये डिवीजन ऑफ क्लम्प ये आएगा भाई, division of, division of clump, ये इसका आंसर जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? बाकी कॉर्म की बात करें तो कॉर्म जो है ग्लेडियोलस में यूज करते हैं, ग्लेडियोलस में कॉर्म का यूज किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। सीड का जनरली जो है मैरीगोल्ड, है ना, गेंदा, मैरीगोल्ड में यूज करते हैं। क्लियर है? तो आंसर क्या जाएगा? क्लम्प जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ लिख लिया आपने। Transvaal daisy is another name of, सोचिए क्या आंसर जाएगा, है ना, क्या इसका आंसर जाएगा? ट्रांसवाल डेजी, है ना। इसके अलावा जो है बारबर्टन डेजी, और क्या है? बारबर्टन डेजी। क्लियर है? और उसके बाद जो है अफ्रीकन, क्लियर है। ये सभी जो नाम है वो किसके हैं? जरबेरा के। क्लियर है भाई यहाँ तक? चलिए ये ध्यान रखना है आपको। फिर आगे बढ़ते हैं। बाकी टू एन बराबर इसमें जो है फिफ्टी होते हैं, ये भी आप ध्यान रखना। बाकी और मैंने बता दिया था कि ये जो है स्टेमलेस पेरेनियल हर्ब होता है। क्या होता है? स्टेमलेस पेरेनियल हर्ब होता है। क्लियर है यहाँ तक? जो सेंसिटिव होता है बिल्ट के प्रति। Most of the chrysanthemum cultivars are, देखिए ये क्राइसेंथेमम जो है गुलदाउदी शॉर्ट डे प्लांट है, ये भी ध्यान रखना है। फोटो, फोटो सेंसिटिव, plant, photosensitive plant होता है, ये आपको ध्यान रखना है। शॉर्ट डे प्लांट है क्राइसेंथेमम, क्लियर है यहाँ तक। शॉर्ट डे प्लांट का मतलब ये है कि भाई दिन के प्रकाश की जो अवधि है, डे लेंथ जो है कम चाहिए और रात्रि ज़्यादा इसको चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है, क्लियर है। फिर उसके बाद जो है treatment of cut flower after harvest with high concentration of sugar. तो देखिए ये पल्सिन, हार्डनिन, लोडिंग, नन, तो ये कहलाता है पल्सिन। क्या कहलाता है? पल्सिन कहलाता है। और जनरली शुगर जो कंसंट्रेशन है वो यूज करते हैं सुक्रोज, सुक्रोज को यूज करते हैं ताकि आ, जो कट फ्लावर हैं जो भी यूज हम कर रहे हैं वो तरोताज़ा बने रहें, इसके लिए हम जो है पल्सिन करते हैं। क्लियर है यहाँ तक? चलिए, stem break disorder in gerbera is caused by. देखिए स्टेम ब्रेक जो है डिसऑर्डर जो है देखने को मिलता है मॉइस्चर इम्बैलेंस की वजह से, या हम कह सकते हैं वाटर स्ट्रेस की वजह से देखने को मिलता है, वाटर स्ट्रेस। क्लियर है? तो वाटर स्ट्रेस की वजह से देखने को मिलता है, ये आपको ध्यान रखना है। इसमें जो इन्फ्लोरेंस होता है जिसको हमने कैपिटुलम कहा है, उसके नीचे का जो स्टेम रहता है वो ब्रेक हो जाता है, है ना, क्योंकि वाटर स्ट्रेस मतलब इसका मतलब ये है कि वाटर की कमी, एक तरह से हम जो कह सकते हैं डेफिशिएंसी ऑफ वाटर। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। Which flower is indicator plant of fluoride pollution. देखिए फ्लोराइड पोल्यूशन का इंडिकेटर प्लांट जो है सूचक पौधा आपसे पूछा है, कौन सा होगा? आंसर बताइए भाई। क्राइसेंथेमम होगा या ग्लेडियोलस होगा? तो आंसर क्या जाएगा? ग्लेडियोलस जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने लायक क्वेश्चन है एग्जाम में कि फ्लोराइड इंडिकेटर जो है कौन सा होता है? ग्लेडियोलस होता है। फिर आगे बढ़ते हैं। Propagation method used in gaillardia, इसमें जो है जो है गैलार्डिया में जो है प्रोपिगेशन मेथड जो यूज की जाती है वो कौन सी यूज की जाती है? सीड यूज की जाती है। चलिए ये भी इसकी फैमिली भी एस्ट्रेसी होती है, ये भी ध्यान रखना भाई, इसकी फैमिली क्या होती है? एस्ट्रेसी होती है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं। क्वीन ऑफ बल्बस प्लांट, सोचिए इसका आंसर जो है क्या होगा? Queen of bulbous plant, answer दीजिए भाई, क्या आंसर रहने वाला है?
क्या है? ग्लेडियोलस, है ना। चलिए एक क्वेश्चन ये यहाँ पर छूट गया था हमने से, है ना, ये क्वेश्चन छूट गया था। चलो इसका आंसर तो है queen of bulbous plant, which one is not a variety of lemon grass, है ना। ये, ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, इसका आप आंसर दीजिए कि भाई इसका आंसर जो है क्या रहने वाला है। सोचिए, विचारिए। देखिए मैं साइड में इसलिए हो जाता हूं ताकि आप जो है विचार कर सकें, सोच सकें, आंसर दे सकें, अच्छे से पढ़ सकें। सोचिए इसका आंसर जो है क्या जाने वाला है। चलिए सोच लिया होगा तो देखिए देख लेते हैं। सुगंधी, प्रमाण, प्रगति, नीलम्बोर, है ना, ये इसका आंसर जाएगा क्योंकि नीलम्बोर जो है वो वेटिवर, वेटिवर जिसे खसखस आप कहते हो, वेटिवर जिसे खसखस आप कहते हो, उसकी वैरायटी होती है। लेमन ग्रास की बात करें जो है सिम्पो, सिम्बोपोडोन, है ना, स्पीसीज, सिम्बो स्पीसीज इसका नेम होता है, बॉटनिकल नेम। क्लियर है। और क्या है लेमन ग्रास के बारे में, इसमें ओरिजिन की बात करें तो ओरिजिन जो है हमारा भारत ही है भाई, इसका ओरिजिन प्लेस क्या है, भारत है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए ओरिजिन प्लेस क्या है, भारत है। और इसके बारे में जो है लेमन ग्रास के बारे में यदि बात करें, इकोनॉमिक पार्ट की बात करें तो लीफ एंड सूट, इसका जो है इकोनॉमिक पार्ट क्या होता है, economic part leaf and shoot होता है। और यहाँ पर यदि बात करें वेटिवर में यदि बात करें तो लीफ एंड रूट होता है। क्लियर है। कुछ चीजें जरूरी है आपको ध्यान रखना है ना। इसमें जैसे वेटिवर जो रहता है इसमें रूटेड स्लिप, प्रोपिगेशन पार्ट क्या होता है, रूटेड स्लिप होता है। ठीक है। चलिए कई बार इसमें क्लम्प भी, क्लम्प भी आ जाता है कई बार, आपको याद रखना है रूटेड स्लिप जो है, है ना, अगर क्लम्प ऑप्शन में देखने को मिल जाए कहीं कभी तो क्लम्प भी आप कर सकते हो। इसके अलावा इसमें लेमन, अब लेमन ग्रास है, है ना, ये हो गया। अब इसमें जो है जो मेन कंपोनेंट होता है वो होता है सिट्रॉल, जो जिसकी वजह से इसका जो लेमन फ्लेवर आता है ना भाई, इसीलिए तो नाम है लेमन ग्रास का लेमन फ्लेवर। ये भी क्वेश्चन आ जाता है कई बार, जो लेमन फ्लेवर होता है वो किस वजह से होता है, तो सिट्राल की वजह से होता है। इसकी वजह से एक तो अल्फा आयोनॉन और एक बीटा आयोनॉन जो है, दो कंपोनेंट जो है इसके बनते हैं। बीटा आयोनॉन का यूज किया जाता है जो सिंथेटिक विटामिन ए होता है, उसके मैन्युफैक्चरिंग में यूज किया जाता है, और अल्फा आयोनॉन का यूज किया जाता है फ्लेवर्स, फ्लेवर्स में, कॉस्मेटिक्स में, इसके अलावा परफ्यूम इंडस्ट्री में यूज किया जाता है। क्लियर है? चलिए इनको लिखिए आप जो है। प्रमाण जो है एक म्यूटेंट वैरायटी है, ये भी आपको ध्यान रखना है। क्या है? म्यूटेंट वैरायटी होती है प्रमाण। प्रोपेगेशन की बात करें तो इसमें जो प्रोपेगेशन देखने को मिलता है लेमन ग्रास में जो प्रोपेगेशन होता है, प्रोपेगेशन बाय सीड, ये ध्यान रखें किसके द्वारा जो है प्रोपेगेशन होता है, सीड के द्वारा जो है प्रोपेगेशन देखने को मिलता है। क्लियर है भाई यहाँ तक? तो ये काफ़ी जो है अच्छा सीड, सीड में भी जो है कितना भाई केजी पर हेक्टेयर और ज़्यादा जो है डिटेल में। क्लियर है? चलो इसको लिखो, आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं और बाकी आगे बढ़ते हैं। ये हो ही गया। फिर उसके बाद bent net disorder is found in, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, बेंट नेट है ना। इसमें क्या होता है, टू अर्ली मैच्योरिटी, इसमें टू अर्ली मैच्योरिटी देखने को मिलती है। और ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, बेंट नेट डिसऑर्डर जो है किसका है, रोज का है। किसका है लाडलो? रोज का होता है बेंट नेट डिसऑर्डर जो है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, डिसऑर्डर की मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा, तब वहां पर और क्लियर हो जाएगा। ला फ्रांस, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, है ना। ये अच्छा, यहाँ पर जो है रोज में एक और जो है याद रख लो, blackening, blackening of petal, blackening of petal, ये भी एक डिसऑर्डर जो है इसमें देखने को मिलता है। इसका कारण होता है ड्यू टू हाई एंड और लो टेम्परेचर, कोई भी इनमें यदि लो, अत्यधिक लो हो जाए और हाई हो जाए तो ब्लैकनिंग ऑफ पेटल जो है देखने को मिलता है, ये ध्यान रखें। बेंट नेट डिसऑर्डर जो है रोज में है। ला फ्रांस, चलिए अब इसका आंसर सोचिए, क्या आंसर जो है इसका हो सकता है, सोचिए विचारिए अच्छे से जो है भाई। चलो हाँ भाई।
ला फ्रांस जो है याद रखना है, ला फ्रांस जो है एक हाइब्रिड टी रोज वेराइटी है, है ना। इसकी स्पीसीज काफ़ी टाइप की होती हैं भाई, काफ़ी प्रकार होते हैं, टाइप्स होते हैं, फ्लोरीबंडा, पॉलीएंथा, मिनिएचर जो हैं, जैसे ब्लू सॉरी बेबी गुलाब भी कहते हैं। तो हाइब्रिड टी टी जो है ला फ्रांस जो है first hybrid tea rose variety, ये भी क्वेश्चन आता है कई बार, first hybrid tea rose variety, ये भी क्वेश्चन आता है, तो ये याद रखना है। First hybrid tea rose variety जो है कौन सी है, ला फ्रांस है, जो 1867 में जो है इसको हम कह सकते हैं डेवलप किया गया था, विकसित किया गया था। ये आपको ध्यान रखना है किसके द्वारा, डुलेट के द्वारा, है ना, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है भाई यहाँ तक? अब जैसे एक और फर्स्ट पॉलियंथा रोज अगर आपसे पूछ ले, फर्स्ट पॉलियंथा और तो नहीं पूछा जाएगा, फर्स्ट पॉलियंथा रोज वेराइटी, है ना, फर्स्ट पॉलियंथा जो पॉलियंथा जैसे हाइब्रिड टी का है ला फ्रांस जो है, इसका पॉलियंथा का ला पेक्यूरेट, ला पेक्यूरेट, है ना, ये 1875 में। क्लियर है भाई यहाँ तक? तो ये भी आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? चलिए, और याद रखना बाकी ये दोनों रोज पर जो है बहुत अच्छा कार्य जो है जो बीपी पाल है इन्होंने किया था। इन्होंने पुस्तक भी लिखी थी बीपी पाल जी ने, आ, रोज इन इंडिया एक पुस्तक लिखी थी रोज इन इंडिया, और एक लिखी थी सर्वे ऑफ रोज ब्रीडिंग, है ना। दो पुस्तक जो हैं किन्होंने लिखी हैं बीपी पाल ने। बीपी पाल के नाम से जो है रोज की वैरायटी भी है। क्लियर है? चलिए ये ध्यान रखें। और जो बीपी पाल जी थे इन्होंने एक फर्स्ट जो वैरायटी सबसे पहले जो डेवलप की गई थी वो उन्नीस सौ बासठ में की गई थी रोज शरबत नाम से। कौन सी? रोज शरबत नाम से। क्लियर है? चलिए ये आप नोट डाउन करें। फिर आगे बढ़ते हैं, सोनार बंगला, है ना। सोनार बंगला जो है किसकी वैरायटी है अगर आपसे पूछा जाए तो याद रखना है सोनार बंगला जो है किसकी है, क्राइसेंथेमम की होती है। इसी प्रकार से शोभा, शोभा जो है जो एरेडिटेशन से बनी है और ये किसकी वैरायटी होती है शोभा, ये ग्लेडियोलस की वैरायटी है, ये आपको याद रखना है, शोभा ग्लेडियोलस की वैरायटी है। फिर जरबेरा इज प्रोपेगेटेड बाई, ये एओ में पूछा गया था तो याद रखना है ये डिवीजन के द्वारा, डिवीजन ऑफ क्लम्प, क्या है, डिवीजन ऑफ क्लम्प, ये क्वेश्चन जो है आपको याद रखना है। ये क्वेश्चन आया भी हुआ है एओ में जो है। इसके अलावा ये फ्लेमिन सनसेट, ये भी एओ 2021 का क्वेश्चन है एग्रीकल्चर ऑफिसर का। और फ्लेमिन सनसेट जो है किसकी वैरायटी है, रोज की वैरायटी है।
फिर उसके बाद जो है पेटल बर्न इन क्राइसेंथेमम, ये भी एग्रीकल्चर ऑफिसर 2021 का क्वेश्चन है, है ना। और ये बोरॉन की डेफिशिएंसी से पेटल बर्न जो है देखने को मिलता है। देखिए मोस्टली जनरली जो एग्जामिनर फोकस करता है, एक तो वो प्रोपेगेशन पर फोकस करता है और एक जो है जो डिसऑर्डर होते हैं, डिसऑर्डर उन पर फोकस करता है। तो दो चीज़ें आप जनरली याद रख लेना, ठीक है। Flaming fruiting body of roses, ये एसीएफ में आया था, आरपीएससी ही एसीएफ का एग्जाम कराती है, उसमें ये क्वेश्चन आया था कि फ्रूटिंग बॉडी को क्या कहते हैं, है ना, तो वो कहते हैं हिप्स। क्लियर है लाडलो? तो ये हमारे जो है ट्वेंटी क्वेश्चन हो गए, है ना। बस आपके रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और हमारे साथ आप तैयारी करें। Thank you so much for watching video, thank you so much.